नमस्कार, भवतः स्वागतम। हम पढ़ रहे हैं कक्षा छः की संस्कृत की पाठ्य पुस्तक ruchira bhag 1 का द्वादश पाठ। द्वादश अर्थात बारहवां पाठ। पाठ का नाम है दशम त्वम असि। दशमः अर्थात दसवें त्वम, तुम, असि हो, दसवें तुम हो। तो आइए पढ़ते हैं पाठ के माध्यम से कि यह क्या कथा है। एकदा दस बालका स्नानाय नदीम अगच्छन्। एकदा एक बार, दस बालकाः दस बालक, स्नानाय स्नान करने के लिए, नदीम अगच्छन् नदी गए। ते नदी जले चिरम स्नानम अकुर्वन्। ते वे, नदी जले नदी के जल में, चिरम मतलब दीर्घ समय तक, स्नानम नायक अपृच्छत्। तदा तब, तेषाम उनका, नायकः नायक, अपृच्छत् पूछा। तब उनके नायक ने पूछा, अपि सर्वे बालका नदीम उत्तीर्णा। अपि आगे लगाया गया है, इसका मतलब ये प्रश्नवाचक हो गया, प्रश्नवाचक चिन्ह भी लगा हुआ है। सर्वे बालका सभी बालक, नदीम उत्तीर्णा नदी पार कर लिए हैं। क्या सभी बालकों ने नदी पार कर लिया है? यह प्रश्न उनके नायक द्वारा पूछा गया। तदा कश्चित बालकः अगणयत। तदा तब, कश्चित कोई, बालकः बालक, अगणयत गिनता है। एकः द्वौ त्रयः चत्वारः पञ्चः षष्ठ सप्त अष्टौ नौ इति। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। सः स्वं न अगणयत। सः वह, स्वं मतलब स्वयं को, न अगणयत नहीं गिना, यानी कि उसने स्वयं को नहीं गिना। अतः सः अवदत्। अतः इसलिए, सः वह, अवदत् बोला।
नव एव सन्ति, नव नौ एव ही सन्ति हैं, नौ ही हैं। अतः वह बोला नौ ही हैं। दशमः न अस्ति, दसवां नहीं है। अपरः अपि बालकः पुनः अन्यान् बालकान् अगणयत्। अपरः दोबारा, अपि बालकः बालक भी, पुनः दोबारा से, अन्यान दूसरे, बालकान बालकों को अगणयत गिना। दूसरे बालक ने भी फिर अन्य बालकों को गिना। तदा अपि नव एव आसन। तदा तब अपि भी नव एव नौ ही आसन थे। अतः ते निश्चयम् अकुर्वन्। अतः इसलिए ते उन्होंने निश्चयम अकुर्वन् निश्चय किया यत् कि दशमः नद्यां मग्नः, दसवां नदी में डूब गया है। ते दुखिताः तूष्णीम अतिष्ठन्। ते दुखिता वे दुखी होकर, तूष्णीम मतलब चुपचाप, मौन, अतिष्ठन बैठे। तदा कश्चित् पथिकः तत्र आगच्छत्। तदा तब कश्चित् पथिकः कोई पथिक तत्र आगच्छत् वहाँ आया। सः तान बालकान दुखितान दृष्ट्वा अपृच्छत्। सः वह तान बालकान उन बालकों को दुखितान दृष्ट्वा दुखी देखकर अपृच्छत् पूछा, बालकाः हे बालको, युष्माकं दुःखस्य कारणं किम? युष्माकं तुम सबके दुखस्य दुख का कारणम कारण किम क्या है? हे बालकों तुम सब के दुख का कारण क्या है? बालकानां नायकः अकथयत्। बालकों के नायक ने कहा, वयं दस बालकाः स्नातुम् आगता। वयम हम दस बालका दस बालक स्नातुम स्नान करने के लिए आगता आए। हम दस बालक स्नान करने के लिए आए। इदानीम नव एव स्मः। इदानीम अर्थात अब नव नौ एव ही स्मः हैं, अब नौ ही हैं। एका नद्यं मग्नः इति। एकः अर्थात एक नद्याम नदी में मग्नः डूब गया इति ऐसा। पथिकः तान अगणयत्।
पथिक ने तान उनको अगणयत गिना, पथिक ने उनको गिना। तत्र दस बालका एव आसन, तत्र वहाँ दस बालका, दस बालक एव ही आसन थे, वहाँ दस बालक ही थे। सह नायकम आदिशत त्वं बालकान गणय। सह नायकम, वह नायक को आदिशत आदेश देता है, त्वं तुम बालकान बालकों को गणय गिनो। सह तु नव बालकान एव अगणयत। सह तु वह तो नव बालकान नौ बालकों को एव ही अगणयत गिनता है, वह तो नौ बालकों को ही गिनता है। तदा पथिकः अवदत् दशम त्वम् असि इति। तब पथिक बोला, दशमः दसवें त्वम् असि तुम हो इति ऐसा। तत् श्रुत्वा प्रहृष्टा भूत्वा सर्वे गृहम् अगच्छन्। तद् श्रुत्वा यह सुनकर प्रहृष्टा प्रसन्न भूत्वा होकर सर्वे सभी गृहम अगच्छन् घर गए। यह सुनकर प्रसन्न होकर सभी घर गए। तो ये आपका दशम त्वम् असि पाठ का अनुवाद है। आशा है आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।